Hello traders, welcome back to Intraday Match community. Hope आप सभी का वीक अच्छा सा गया होगा, अच्छे से सभी ने ट्रेड किया होगा। तो लेकर के आ चुके हैं एक अच्छा नया सा प्री मार्केट एनालिसिस वीडियो आपके लिए, जिसमें हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट वीक में Banknifty Nifty कैसा रह सकता है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है, कौन कौन से प्राइस एक्शन सिनारियोज रह सकते हैं, मार्केट कहाँ पर चल रहा है, क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, सभी चीज़ें ए टू जेड सब सब चीज़ें आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो वीडियो पूरा देखिएगा और like share like share subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए Banknifty के चार्ट्स पे चलते हैं। 15 मिनट्स टाइम टाइम फ्रेम पे मैंने चार्ट खोला हुआ है। Banknifty की क्लोजिंग की बात करें, आज के दिन में 5484 के ऊपर सस्टेन हुआ है। एक चीज़ कल भी हमने शेयर करी थी आपके साथ कि जब तक ये पचास हज़ार के ऊपर और Nifty हमारा 24,000 के ऊपर जब तक है तब तक मार्केट में पॉजिटिविटी रहेगी, और मार्केट जब भी पचास हज़ार के नीचे या 24,000 के नीचे जाएगा मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता है, ठीक है। तो गैप अप खुला और पचास हज़ार के ऊपर ही रहा, तो एक चीज़ आपको क्या देखने को मिली, जो भी एक इसका रेंज था, ठीक है, यहाँ पर एक आपको रेंज देखने को मिला कि ऊपर की साइड में जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था जहाँ से मल्टीपल टाइम ये रिजेक्शन लिया है, वन टू, ये थर्ड टाइम आज के दिन में, ओके। तो जो है फिफ्टी थाउजेंड सिक्स एटी वाला एरिया, ठीक है, तो फिफ्टी थाउजेंड सिक्स एटी के आसपास ये थर्ड टाइम बोल सकते हो कि रेजिस्टेंस लिया। और Banknifty बोल सकते हो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दो दिन पहले Nifty ने ऐसा प्राइस एक्शन बनाया था, सेम टू सेम चीज़ यहाँ पर Nifty बैंक ने बनाया, ठीक है। तो एक चीज़ जब तक बोल सकते हो कि हमारा प्राइस बोल सकते हो पचास हज़ार के ऊपर है तब तक थोड़ा सा व्यू हमारा पॉजिटिव है। हमने बी टी एस टी की भी बात करें, B T S T mid cap में हमने दिया था, वो भी हम थोड़ा सा कॉल साइड ही दिए हैं, ठीक है। तो लेवल्स की बात करें, इफ़ Banknifty फ्लैट या तो फ्लैट टू पॉजिटिव ओपन होता है और 680 के ऊपर निकलता है, ठीक है। मेन चीज़ क्या है, ब्रेकआउट आना वो मेन चीज़ नहीं है, मार्केट ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर सस्टेन करना चाहिए, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इफ़ ये फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद ये जो रेजिस्टेंस एरियाज है इसके ऊपर ब्रेकआउट देता है, ब्रेकआउट देने के बाद पुल बैक लेता है, यानी कि जो रेजिस्टेंस था वो ब्रेक करके उसे सपोर्ट की तरह बिहेव करता है। वहाँ पर हम थोड़ा सा कॉल साइड में अपॉर्चुनिटी यानी कि बाय ऑन डिप अपॉर्चुनिटी सकते हैं। और हमारा ऊपर की साइड में टारगेट फर्स्ट आपका यहाँ पर पचास fifty one thousand one hundred, okay, जो ये वाला लो है, ठीक है, तो फिफ्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड तक का फर्स्ट टारगेट। और उसके ऊपर फिर मार्केट देखो ये पूरा एक गैप है, ठीक है, तो फिफ्टी वन थ्री फोर्टी तक एक गैप एरिया है, तो फिफ्टी वन थ्री फोर्टी तक एक गैप एरिया है, तो वो चीज़ फिल करने मार्केट फिर जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टी फोर हंड्रेड के ऊपर ये वाला ब्रेकआउट एरिया है, breakout area if market sustain कर जाता है फ्लैट ओपन होके, तो यहाँ पर ये गैप फिल करने जाएगा। डायरेक्टली बोल सकते हो कि गैप अप कर देता है। इफ़ ये डायरेक्ट गैप अप होता है हमारे ये रेजिस्टेंस एरियाज के ऊपर फिफ्टी थाउजेंड सिक्स एटी या फिर सेवन हंड्रेड ले लो, सेवन हंड्रेड के ऊपर डायरेक्ट गैप अप होता है, ठीक है, और थोड़ी देर सस्टेन करता है, तो सेम सिनारियो ऊपर की साइड में फिर हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी और मार्केट फिर ये गैप में fifty one thousand, fifty one three forty तक फिर जाने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। ये तो हो गया फ्लैट या तो फ्लैट टू गैप अप वाला सिनारियो। अभी क्या करते हैं, फ्लैट या तो फ्लैट टू नेगेटिव ओपन होता है तो क्या करना है, ठीक है। जब तक ये हमारा जो भी आज का लो है, ठीक है, ये है पचास हज़ार चार सौ के आसपास आज ने इस, आज इसने लो लगाया था। तो पचास हज़ार चार सौ का जो भी लो है ना, ये तोड़ देता है सस्टेनिंग बेसिस पे और पुल बैक दे के नीचे आना स्टार्ट करता है, तब जाके हम पुट में अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे और सीधा का सीधा ये पचास हज़ार सौ तक गैप फिलिंग तक का एरिया हमें देखने को मिल सकता है यहाँ पर, ठीक है। क्यों मैंने ये बोला, बिकॉज देखो एक चीज़ क्या है, सस्टेन नहीं हुआ और प्राइस फ्लैट ओपन होके लो का ब्रेकडाउन दिखा के वहाँ से फेक आउट दिखा के ऊपर आ गया, तो यहाँ पर फिर आप पुट वाले फंस जाओगे। तो ब्रेकडाउन के बाद पुल बैक देने के बाद फिर वहाँ पर रिट्रेसमेंट पे एंट्री करना तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ओके। नहीं तो फेक आउट देगा और फिर से वहाँ पर फिर कॉल साइड का मोमेंटम सीधा प्रीवियस डे हाई यानी कि यहाँ तक या फिर पचास छः सौ अस्सी तक आने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो ऐसा सिनारियो वहाँ पर क्रिएट हो सकता है फ्लैट ओपन हुआ तो, तो वो चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। डायरेक्टली गैप डाउन ओपन होता है पचास चार सौ के नीचे, तो फिर गैप फिलिंग एरिया देखो ऊपर भी गैप है नीचे भी गैप है, दोनों साइड गैप, आइलैंड गैप इसे बोलते हैं। फिफ्टी वन हंड्रेड तक यानी फिफ्टी थाउजेंड वन हंड्रेड तक फिर ये नीचे जाने की कोशिश करेगा। यहाँ पर हमें थोड़ा सा देखना है सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है या फिर कम। सेलिंग प्रेशर इफ ज़्यादा रहा तो फिर ये नीचे फोर्टी नाइन सेवन हंड्रेड तक भी आ सकता है, ठीक है। बट मेन इंपॉर्टेंट एरियाज कौन से हैं, फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर जब तक है थोड़ा सा पॉजिटिविटी रहेगी और अग्रेसिवली पुट साइड मत जाना। इफ किसी को अग्रेसिवली पुट साइड जाना है, पुट साइड में ट्रेड करना है, तो forty nine seven hundred that will be your breakdown area. If market will sustain below this areas then and then you will go for aggressively in put side, okay. Otherwise you have to be conservative trader and थोड़ा सा लेवल्स को देख के आपको ट्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो भी रेंज चल रही है लास्ट एक वीक से आप बोल सकते हो, लास्ट दो दिन में बोल सकते हो वीक स्टार्ट हुआ, दो दिन अच्छा पैसा दिया, लास्ट थ्री डेज में कुछ भी नहीं दिया, साइडवेज था, ठीक है। तो मार्केट एक रेंज बना चुका है लास्ट वीक में, ये रेंज का इधर साइड ऊपर या नीचे की साइड में ब्रेकआउट एक्सपेक्टेड है, ओके, नेक्स्ट वीक में। तो इफ़ ये बोल सकते हो कि नीचे ऊपर ब्रेकआउट नहीं दिया तो फिर फिर से नीचे आ जाएगा और ये सात सौ आठ सौ पॉइंट की रेंज में ही फिर पूरा वीक ट्रेड करता हुआ दिख सकता है, ध्यान रखना। और ऊपर की साइड इफ तोड़ा तो फिर हज़ार पॉइंट का मोमेंटम और ऊपर की साइड में दिखेगा और यहाँ तक आते आते ये हज़ार पॉइंट का मोमेंटम आई थिंक है ही, ठीक है। इफ़ आप यहाँ से कम कैलकुलेट करोगे तो ये सात सौ से आठ सौ पॉइंट का जगह तो ऑलरेडी है ऊपर की साइड में, ठीक है। तो उस हिसाब से देखना ऊपर की साइड में गैप फिलिंग एरिया, नीचे की साइड में फोर्टी नाइन सेवन हंड्रेड टूटता है तो forty nine one hundred that will be your major support area, okay. तो लेवल्स यहाँ पर मैंने Nifty बैंक में आपको बता दिया। अभी बात करते हैं Nifty फिफ्टी की, Nifty फिफ्टी क्या कर रहा है, ठीक है। Nifty फिफ्टी में एक चीज़ क्या दिख रही है यहाँ पर देखो, एक रेंज चल रही थी, ओके, लास्ट वीक से आज के दिन में एक चीज़ क्या करी, देखो पहले तो हायर लोज यहाँ पर अच्छे खासे बन रहे थे, ठीक है। ये वाला लो, ये वाला लो और ये वाला लो, तो हायर लोज ऑलरेडी बन रहे थे। बट एक चीज़ यहाँ पर क्या करी, ये रेंज को गैप अप के साथ तोड़ने की कोशिश करी, ठीक है। बट गैप अप के साथ तोड़ा, नए कॉल बायर्स को एंटर करवाया और वहीं पे साइडवेज हो गया। तो एक चीज़ क्या है, बायर्स को थोड़ा सा और यहाँ पर बोल सकते हो कि कॉन्फिडेंस है कि ये यहाँ पर सस्टेन हो रहा है तो ये ऊपर ही ले जाएगा, ठीक है। बट मेन चीज़ क्या है, हमें अभी के लिए कैसे ट्रेड करना है Nifty में उसकी बात करते हैं, ठीक है। Higher highs higher lows, sorry higher higher lows तो बन रहे हैं, बट मेन क्या है, इफ़ ये रेंज आज के दिन में ये तोड़ा ना और इसे सस्टेन करना होता तो ये सीधा ऊपर खींच जाता और पूरा का पूरा गैप ऊपर फिल कर देता, ठीक है। बट इसने गैप फिल नहीं किया है, वो चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना। तो गैप फिल क्यों नहीं किया और नीचे मार्केट को क्यों रखा है, क्योंकि इसे ना कॉल साइड में लोगों को ट्रैप करना है। तो Nifty इतना अच्छा खासा नहीं लग रहा नेक्स्ट वीक के लिए कॉल साइड के लिए, तो मे भी हो सकता है ये सीधा कल के दिन में फ्लैट ओपन होकर नीचे आ जाए और कॉल वालों के स्टॉप लॉसेस लेने जाए, ये चीज़ पहले तो हो सकती है, ठीक है। तो जब भी बोल सकते हो कि आपको Nifty में ट्रेड करना है तो ऊपर की साइड में ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड ये वाला एरिया, ठीक है, ट्वेंटी फोर फोर हंड्रेड, और नीचे की साइड में आज का जो भी लो है वो, तो ये वाला twenty four three hundred, okay. तो ये एक हंड्रेड पॉइंट्स की रेंज है, ठीक है। इफ़ आपको पुट साइड में जाना है तो इसको नीचे की साइड में ब्रेक करना पड़ेगा, इफ़ इसे कॉल साइड में जाना है तो इसे ऊपर की साइड में ब्रेक करना पड़ेगा। हमें एंट्री कब लेनी है, जब भी ये ब्रेकडाउन के बाद या फिर ब्रेकआउट के बाद pull back they, okay, whenever it will go, it will give us a pull back then and then we will enter, otherwise we have to wait, okay. तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, Nifty थोड़ा सा ज़्यादा ट्रिकी ट्रिकी सा साउंड कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इफ़ ये फ्लैट ओपन होता है तो ये जो भी सौ पॉइंट की रेंज बताई, ये सौ पॉइंट की रेंज क्लियर होने देना, नहीं तो ये फिर से यहीं पे थोड़ा बहुत साइडवेज होने करेगा। First scenario. Second scenario, flat open होके ऊपर जाता है, ब्रेक करने की कोशिश करता है या तो गैप अप दे देता है, ठीक है। तो गैप अप ओपन होने के बाद ये जो भी आज का हाई है इसके ऊपर सस्टेन होने देना दस पंद्रह मिनट, ठीक है। सस्टेन हो गया और रिवर्स कर रहा है तो चांसेस ज़्यादा है ये ऊपर की साइड में जाए और twenty four five hundred and fifty तक के टारगेट्स ऊपर की साइड में आपको दे। अदरवाइज नहीं सस्टेन हुआ, गैप अप भी ओपन हो गया तो नीचे आने के चांसेस फिर बढ़ जाएंगे जैसे आज के दिन में हुआ, ठीक है। तो वो चीज़ भी यहाँ पर पॉसिबल है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। फ्लैट या तो फ्लैट टू गैप डाउन होता देता है, ठीक है। गैप डाउन दिया, यहाँ पर लोस के नीचे सस्टेन हो गया तो चांसेस ज़्यादा है कि ये गैप फिल करने आए या फिर ये जो भी आपको ट्रेंड लाइन जैसा कुछ दिख रहा है नीचे से, ये ट्रेंड लाइन के आसपास सपोर्ट लेने आ सकता है near to two twenty four thousand two hundred, ठीक है। तो that is the main thing यहाँ पर आपको Nifty फिफ्टी में दिख रही होगी। बाकी लेवल्स की बात करें, ठीक है, इंपॉर्टेंट लेवल्स देखो, ऊपर की साइड में if rally आती है नेक्स्ट वीक में तो ये गैप है टू फोर सिक्स नाइन सिक्स तक का या फिर twenty four thousand seven hundred, okay. ऊपर की साइड में वहाँ तक की जगह है हमारे पास। ऊपर की साइड में इफ़ इसे जाना होगा तो नीचे की साइड आएगा तो हमारे पास पूरी की पूरी रेंज जितनी जगह है, या फिर आप यहाँ से कैलकुलेट भी करोगे तो चार सौ पॉइंट की जगह है Nifty में नीचे की साइड में। इफ़ ये ब्रेकआउट जो भी आज दिख रहा है वो आपको सस्टेन होता हुआ नहीं दिखा तो ये नीचे आ सकता है, ठीक है। और थोड़ा सा कंजर्वेटिवली ट्रेड करना, Nifty थोड़ा सा ट्रिकी सा लग रहा है। ओके, Banknifty और सेंसेक्स थोड़ा कंपैरेटिवली अच्छा लग रहा था, ये थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है Nifty. ओके, तो Nifty में थोड़ा सा ना ट्रेड करके Banknifty में जाओ, Banknifty ज़्यादा ईजी लग रहा है, ठीक है। तो ये एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, तोड़ा नीचे तो फिर ये नीचे भी गैप है, सेम Banknifty की तरह ऊपर भी गैप है, तो इधर साइड गैप फिलिंग आपको नेक्स्ट वीक में देखने को मिल सकती है, ये एक पॉसिबिलिटी। और चौबीस हज़ार सौ आया तो ऑब्वियसली चौबीस हज़ार भी फिर आ ही जाएगा, और जब तक चौबीस हज़ार के ऊपर है तब तक पॉजिटिव है, या फिर पुट साइड में भी इफ जाना हो तो स्कैल्प करना, अग्रेसिवली पुट में जाना, ठीक है। तो लेवल वाइज सभी चीज़ें मैंने यहाँ पर बता दी है, जो भी ये रेड एरियाज दिख रहे हैं सभी रेड एरियाज आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। जो प्राइस क्लोज हुआ है उसके ऊपर के जो भी एरियाज है वो सभी हमारे रजिस्टर्ड एरियाज है, नीचे सपोर्ट एरिया, ओके। जब तक रेंज नहीं टूटता तब तक नीचे के लेवल्स देखने में भी सेंस नहीं बनेगा, तो देखते रेंज क्लियर होता है या फिर ऊपर की साइड ही चला जाता है, ठीक है। तो ये दो चीज़ नेक्स्ट वीक में Nifty में सकती है। ओके, तो होप सभी को सभी चीज़ें समझ में आई होगी यहाँ पर। ओके, तो होप सभी को ये चीज़ें समझ में आई और इस चीज़ों को यूज़ करके होप आप अच्छे से trading करो नेक्स्ट वीकेंड से वीकेंड को अच्छे से इंजॉय करिएगा, लर्निंग करिएगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू गाइस, चलो मिलते हैं next session. Tata, bye bye, happy weekend.